तर सबसे पहले तो आपको सेंटर रेलवे की तरफ से D.U.R.C. की अदासीन निवक्ति पर बढ़ाई है दूसरा सार ऐसा है कि मुंबई करों को देखा जाए तो जिसे अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है अभी दिपावली सामने होगी छड़ पूजा होगा नमबर दिसंबर में जो साधी बिवा होते है उत्र कि लोगों को जब गाउख जाना होता है तो गाड़ीकिड़ू की रह्में और यहां की जनता है वह बहुत ही प्रषान होती है तो उससे किसे तहसर से बनाया है। मुझे हुंबए डिविजन का सदश्य बनाया हुआ है। मेरी ये कोसिस रहेगी कि मद्ध रेलवे से चाहे वो उत्तर भारत का कोई भ्यक्ति हो चाहे दच्छिद भारत का हो चाहे कहीं का भी हो मद्ध मुझे यह मालूम है कि मध्ध रेल्वे अपने भर्सक अच्छा प्रयाज करती हैं कि उसके यात्री अच्छि से यात्रा करें. लेकिन है अभी सच्चाई है कि मध्ध रेल्वे के कुछ स्टेश्णों पर कुछ अधिकारी और कुछ आसामाजिक तत्व के लोग इकठा होकर यात्रियों को डिस्टर्ब करते हैं हमने खुद देखा है कि खास्त तोर से उत्तर भारत जाने वाले यात्रियों को बहुत ही कटनायों का सामना करना पड़ता है जब भी सीजन आता है तो बहुत सारे दलाल कि इकठा होकर अपना ग्रूप बना कर तरह तरह से उत्तर भारत जाने वाले यात्रियों को बहुत परिसान करते हैं उनको बहुत परिसानी का सामना करना पड़ता है यहां तक कि जब वह स्टेशन पर जाते हैं तो आट और एक सा टैक्सी वाले तक भी अपना ग्रूप बनाकर उन्हें एक तरह से लूटने का कार्ज करते हैं तो मेरी यह कोशिस होगी कि मुंबई CST, दादर, LTT, कुला टर्मिनस, ठाने, कल्यान से जो हमारे यात्री चाहे जहां भी जाते हों उन्हें जितनी सुविधाई मिल सकें मैं द एदिकारियों से और मेरी यह भी कोशिस रहेगी कि कुछ अच्छी ट्रेने जैसे आप देखते हैं कि वेस्टन रेलवे की बहुत सारी ट्रेने गुजरात और दिल्ली की तरफ जा रही है लेकिन हमारे पास एक ही दुरंतो है जो इलाहबाद तक जाती है अब लोग की मांग है कि बनारस और बनारस के आगे दुरंतो जानी चाहिए तो इन सब के लिए मेरी पूरी कोशिस होगी कि अपने यहां जाने वाले जितने भी क्यात्री हैं उन्हें किसी भी तरह की तकलिप ना होने पाए और मैं उनके संपर्ग में रहूंगा